नमस्कार, Radio Hindustan से मैं वर्षा अग्रवाल। चूँकि दिवाली पास है मतलब चौथे दिन दिवाली है, चौबीस अक्टूबर की तो मन में खुशी के दिए हमारे हफ़्ते भर से जलने लग जाते हैं। मिठाइयों की सुगंध, खुशियों की रंगोली, खुशी के दिए। तो ऐसे में मन करता है कि दियों के ऊपर हम कुछ अच्छी अच्छी बातें लिखें, कविताएँ लिखें और कुछ अच्छी सी विशेष विशेष बातें लेकर आपके समक्ष रखें। तो ऐसे ही मेरे मन में आया कि क्यों ना दिए पर मैं एक छोटी सी रचना लिखूं और मैंने एक नहीं दो रचनाएँ लिखी हैं जो मैं आपको सुनाना चाहूँगी। सुनिएगा। तो सबसे पहले एक लाइन बताना चाहूँगी जो कि है आपकी सपनों की मुंडेर पर एक दिया हमारा भी। तो सभी को दीपावली की शुभकामनाएँ और अनंत शुभकामनाएँ। सबकी दिवाली बहुत शुभ हो। सुनिएगा। मैं दिया हूँ, मैं दिया हूँ जो जलता ही रहता हूँ। किसी के खुशी में, किसी के गम में, किसी के जन्म में तो किसी के मरण में। मैं दिया हूँ जो जलता ही रहता हूँ। मैं दिया हूँ जो जलता ही रहता हूँ तीज त्योहारों पर, गली चौबारों पर, मन के अंधियारों पर, किसी के मन्नत पर, गंगा के घाट पर। औरों के लिए रोशनी लिए फिरता हूँ हाँ मैं दिया हूँ, जलता ही रहता हूँ। रामचंद्र जी के आगमन पर अयोध्यावासी की खुशी में, किसी के आँगन के मन में, किसी के आँगन में तो किसी के मन में, लोगों की दीपावली में, मैं दिया हूँ, जलता ही रहता हूँ। मैं दिया हूँ नाम के अधीनस्थ देना है मेरा काम, स्वयं को जला दूसरों के मन को रोशन करता हूँ। मुझसे लेते सब प्रेरणा जो देते हैं पति पत्नी को दिया बाती की उपमा। मैं दिया हूँ, जलता हूँ गोवर्धन की पूजा में, घट में, सूप में, आरती पर। घर घर के अंधियारों को मिटा, हर के मन को रोशन करता हूँ। मैं दिया हूँ, मैं दिया जो, दिया हूँ जो इतराता हूँ लक्ष्मी पूजन पे रंगोली के बीच में, अपनी किस्मत पे थाली में थाली में बन चंद्रमा खुश होता हूँ। मैं दिया हूँ, पर पर मैं जानता हूँ कि मैं जलता हूँ जलता हूँ पूरी उम्र भर। मैं दिया हूँ जो जलता हूँ तीज त्योहारों पर। धन्यवाद। मेरी अगली रचना है, छोटी सी, वो भी सुनाती हूँ। अंधेरा चाहे कितना भी घना हो, अंधेरा चाहे कितना घना हो, चलो आशा का दीप जलाएँ। चलो ना इस बार एक नया दीप जलाएँ, चलो ना इस बार एक नया दीप जलाएँ। मन में करुणा का दीप जलाएँ, जो बेचते हैं सड़कों गलियारों पर उनसे नए दीपक खरीद कर लाएँ। जो जीवन में दुख पीड़ा है, बुरा भाव है, कर दफन उनको दिल से नई उम्मीदों का दिया जलाएँ। होती है काली रात तो क्या, होती है अमावस की रात तो क्या, हर रात के बाद है होता है सवेरा।
सूरज की इस रोशनी को, सूरज की इस रोशनी के रूपी दिए को हम जलाएँ। कोई बच्चा ना हो उदास, न दुखिया हो आसपास, रिश्तों के हर बंधन को मीठा सा रसगुल्ला खिलाएँ। रिश्तों के हर बंधन को मीठा सा रसगुल्ला खिलाएँ। चलो ना इस बार नया दीपक जलाएँ। अंधेरा चाहे कितना घना हो, आशा का दीप जलाएँ। क्यों सिर्फ़ एक राम के आने पर, क्यों सिर्फ़ राम के आने पर जश्न मनाएँ? चलो ना, जो हो निराश उदास हर अपनों के, उस चेहरे को हम खिलखिलाएँ। चलो ना, रोशन कर।